आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप अपने PC या फिर Laptop में WhatsApp को यूज़ कर सकते हैं। PC या फिर Laptop में WhatsApp को यूज़ करने के लिए आप अपने यूआरएल में टाइप करें WhatsApp और जो गूगल पे पहला लिंक आएगा WhatsApp का वही है WhatsApp की ऑफिशियल वेबसाइट। तो ये जो पहला लिंक आया है ये है WhatsApp की ऑफिशियल वेबसाइट। चलिए इसको क्लिक कर देते हैं। इसको क्लिक करने के बाद इस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ पे पहला ऑप्शन होगा WhatsApp web और दूसरा फीचर डाउनलोड्स मिलेंगे। जो WhatsApp web है वो WhatsApp एप्लीकेशन से कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, तो आप चाहें तो WhatsApp web को भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको दोनों दिखाऊंगा कि कैसे और क्या डिफरेंस है WhatsApp web या फिर WhatsApp एप्लीकेशन में। वेबसाइट पर डाउनलोड क्लिक करेंगे तो आपको ये कुछ इंटरफेस दिखेगा WhatsApp एप्लीकेशन Laptop के लिए डाउनलोड करने के लिए। यहाँ पे लिखा है डाउनलोड फॉर विंडोज़ 64 बिट और 32 बिट के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। ऊपर की तरफ लिखा है Windows 8 and higher 32 bit version. चलिए पहले तो ये देख लेते हैं कि कैसे आपको पता चलेगा कि आपकी जो विंडो है आपके जो Laptop या फिर आपके कंप्यूटर में वो कौन से बिट की है, ये 64 बिट है या फिर 32 बिट। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा स्टार्ट मेन्यू में। यहाँ पे स्टार्ट पे जो विंडो बटन है इसको क्लिक करें। इसके बाद आप जाएँ माई कंप्यूटर में और यहाँ पर आप देखेंगे सिस्टम प्रॉपर्टीज़ ऊपर की तरफ। इस सिस्टम प्रॉपर्टीज़ को आप क्लिक करें तो नीचे की तरफ आपको ऑप्शन दिखेगा डिवाइस स्पेसिफिकेशन। इस डिवाइस स्पेसिफिकेशन में एक ऑप्शन है सिस्टम टाइप। ये जो सिस्टम टाइप है यही बताता है कि आपकी जो विंडो इंस्टॉल्ड है आपके सिस्टम में वो किस बिट की है, यानी 64 बिट की है या फिर 32 बिट की है। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपके सिस्टम में कौन सी विंडो है। अगर आपकी 64 बिट वर्जन है तो आप 64 वाला विंडो ये WhatsApp एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। अगर 32 बिट है तो आप 32 बिट वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। हमने एप्लीकेशन को कर लिया इंस्टॉल और साथ ही साथ हमने WhatsApp web को भी ओपन कर लिया है। तो ये है एप्लीकेशन का इंटरफेस, देखेंगे इस तरह कुछ दिख रहा है। और ये है Web WhatsApp का इंटरफेस, WhatsApp web का इंटरफेस, दोनों ही सेम है, दोनों में कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। चाहे WhatsApp web हो चाहे WhatsApp एप्लीकेशन, दोनों का ही जो इंटरफेस है एकदम सेम है। दोनों में स्टार्टिंग में आपको एक बारकोड मिलेगा जिसको आपको अपने फ़ोन से स्कैन करना है और स्कैन करते ही सारी चैट्स आपकी स्क्रीन पे शो होने लगेंगी। तो ये जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये WhatsApp web का इंटरफेस है। सेम टू सेम इंटरफेस आपको ये WhatsApp एप्लीकेशन में भी मिलेगा। जैसे ही हमने अपने WhatsApp से इस कोड को स्कैन किया, हमारी सारी चैट स्क्रीन पे आ गई। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको अपने फ़ोन को स्कैन करना है। चलिए एक बार देख लेते हैं। अगर आपके पास कोई एंड्रॉयड फ़ोन है तो ये जो स्टार्टिंग में आपको क्यूआर कोड दिखाई दिया था उसको आपके जो थ्री डॉट मेन्यू है इससे आप में जाना है, WhatsApp web पर क्लिक करना है और इस कोड को स्कैन करना है। स्कैन करते ही सारी आपकी चैट स्क्रीन पर शो हो जाएंगी। सेम अगर आपके पास आईफोन है तो सेटिंग्स में जाना है, WhatsApp web पे क्लिक करना है और इस कोड को स्कैन करना है। तो दोनों तरीके से ये बहुत सिंपल है, सिर्फ कोड को स्कैन करते ही सारी चैट्स आपकी आ जाएंगी। मेरी माने तो आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ओपेरा ब्राउज़र यूज़ करते हैं तो उसमें पहले से एक बिल्ट इन एक्सटेंशन है जो WhatsApp के लिए काम करता है और बहुत अच्छे से काम करता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।